मामू यह उड़ उड़ के बात मारेगा बड़ा क्रिशो के वे आज मुन्ना ने जो काम किया एक बहू की तरह यह गोला भी तकनी सो रहा और रात के थाड़े बारा हो रहे मा संस्कार देती है बच्चे को मैं तो यह सुन सुन यह हमारे घर के लाला जी लाला जी अक्तर नंगे घूमते हैं कभी उपर से नंगे और कभी नीचे से यह देखिए यह देखिए लाला लोग का पेट होता है न शी लाला लाले लाला घुले घुले, आलू खाना के गाज़र घुले आलु के गाज़र गबा बाब आपका बच्चे इतना चोटा है गोले जैसा और ऐसी हर्कते करता है तो प्लीस आप हमें कमेंट करके जरूर बताना क्या चाहता है अचाहता है थालो जी वेलकम टू आज अलो एलो एल काफी लेट हो गया आज मैं थोड़ा वैसे मेकप कर लिया मैं तो व्लॉग बनाना तो काज रहा जाने पाले वुन्या बही ने दिवाली से शट नी बद्री और गाइस मैं आपको गुड नीव्स बताती हो मुन्या ने जी लड़की आती है वहां यदू कि यह जोईन किया है थे थे कमीला कैसे चुप हो गया कुल ट्रेनर को कि यह जो मर्जी मशीन चला लेगा नरे बता ही और ट्रेनर लेंगा तो उसका चांची सालभ लगे क्या है उसका बुले 5000 दो बड़ मैंने कुद कर लोगा मैंने कर बुन् अब लड़की ट्रेन नहीं है तो मैं तरह पैसा बर दूंगी और वो बोले कि चलो लड़की ट्रेनर उसका 2000 तो बर देगा 2000 फिर बर देगा लड़की ट्रेंड हो जाएगा हो जाएगा चली ठीक है समझ गई मैं तुम क्या चाहता है तो दोस्तों आज मुन्ना ने जो काम किया एक बहू की तरह मुन्ना ने आज हम सब के लिए कड़ी बनाई है है ना शीला तो मुन्ना की फैन हो गई ना जी थैंक यू दुकर आई कैती पहले से हूं किस चीज की फैर वही क्या किया इसने इसा वोद अच्छा है इसके लिए है हो मुन्ना वहिया इतना अच्छा है वह यह यह तो उडिसा उडिसा मिल गया है चल फिर जा मुन्ना पेंट उठा पाँ उठा उठाया अच्छा है ब्लोग बंद कर दिया है अच्छा है आज मैं लेकर आऊँगे चौबिस रुमार और देखना बेरा जारी हूं पजार मैं बिना लिपस्टिक लगाए वह यहां गया था मैंने ब्लॉग बंद कर दिया मुझे इतनी उभूग लगी लगी अब मैं खांगी कुछ जागे और रुमार लेके ते आँगी आँगी एखना ममी होगी तो चलिए से मैं बजार से वापस आगई हूँ और मैं रुमार भी ले आई मैं अपनी ममी के लिए और मैं भी घर बेच दिये आपे दो तिन दिन दिक पाद देखना ते रुनी बदा चीज ले मामू कि देखो कैसी बाते करवाता और हस्ता भी है हर्ष गोले लो यह उड़ के बात मारे का बड़ा क्रिश्यों के फिर गोली ममा ममा फाइनली मुन्ना हमारे घर बाल्टी लेकर आगया दोस्तों हर्ष बरफ डालके ना आता है उसमें जोर से बरफ फैगी यह तो बाल्टी उसने तोड़ दी अब नहीं बाल्टी लेकर आया आधी रात को क्योंकि मैंने बोला था सुबे सर के लिए तू देख ल तू देख लिया बना सारा तू आवर्स लेटर मैं बाहर गई थी और पानी पुरी खाई तो शीला मुझे बोला दीदी खाना तो मैंनोरा नहीं मेरा मननी कर रहा और अब मुझे भूग लग रही है पेटा काती हो पानी पीड़ूंगी हो गया यार ये इधर ये हसके वीडियो देख रहा है ये गुला भी तकनी सो रहा और रात के सबा बारा साड़े बारा हो रहे बहुत गलत हो रहा है पता आगे चल की एक दो महिने में उसको स्कूल जाना है फिर बहुत प्राब्लम होगी पूरे घर को क्या करे यार मतलब कैसे सुलाए उसको जल्दी सुचो बेटा सुचो यही तो सोचने वाली बात है मुझे लगता कि हमको न उसको दुपहर को नहीं सोने देना चाहिए क्या कहता है है ना उसको दुपहर को नहीं सुलाना चाहिए बट क्या करे यार बड़ा तरस आता है बहुत तरस आता है यार मतलब ऐसे लगता कि मैं उसकी मम्मी सबजी वेचने वाली हूँ तो बच्छा उधर बैठा बैठा सो रहा है कैसे इसको राक को जल्दी सुला हूँ मतलब मैं चाहती हूँ कि दस बज तक यह सो जाए अगर इसका सुवे नौ बजे का स्कूल हुआ या साथ बजे का हुआ है इने नहीं उठना अर्श इसने नहीं उठना आई है हमारी फीज बर बाद करवाएगा वच्छा इसाब बताईए कि मैं क्या करूँ मेरा क्या यह डिसीजन सही है कि उसको दोपहर को ना सोने दे क्योंकि मुझे बहुत जादा स्ट्रेस हो रहा है और स्कूल कैसे बेजेंगे इसको यह रीरी करता रहता और इसको तो आदत भी नहीं है सुबे नहाने की मतब सुबे इसको फ्रेश करवाते हैं स्वांच वांच करते हैं बट यह नहाता बारा एक बज़े जब इसकी प्रॉपर मसाज होती है तो उस अब चेंज करना पड़ेगा यार मैं हिल गई हूं दोस्तों क्यों हिला डाला प्यार मैं क्या करूं मंदकर आवाज अभी उदर से टॉइस की आवाज आ रही है तो मतलब वो जाग रहा है ओ नौ यह देख लो यह तो अपना बच्चा लेके सो रही है और उदर हमारा बच्चा नहीं सो रहा शीला क्या करें मुझे बहुत टेंशन हो रही है नहीं आगे यार नहीं यार पूरे घर की लाइटे इसलिए बंद की है कि वो शो जाए मैं को चिंता होती है रूपा दिदी की क्योंकि उसने अभी तक खाना भी ने खाया वो गोलती मैं अराम से खाऊंगी हम बीच में रूपा देटी को बोलते पी रहते हैं देदी खाना खालो खालो बट बोलती ही निए मैं अराम से खाती हूं मेरको भूख नी है मैं चाय पी आ फलाना धिम का जो भी पाँ सो मेरको उनकी बड़ी चिंता होती है लेकिन मुझे अपनी बहुत चिंता हो रही है कि आगे चल के मैं क्या करोगी यार है कि मुझे भी शीर पाड के ना पड़ेगा कुझे इसको जाना पड़े एक एक अफता आपको अपसा पड़ेगा एक भतार हूं पापा को वालतों मुझे ही जाना पड़ेगा दाधा नाश्ता मिन नाश्ता भी जाता है कुछ बच्चों को खिला के लेकर जाना पड़ता है ना सुबही खिला के लेकर जाता है उद्धार और कुछ खिलाते दस बाजे ऐसा अच्छा तुम्हारे इतने बच्चे हैं शॉट ब्रेक होता है उसके लिए भीजो फिर लंच भीजो में तुई सुन सुन हई हुण है ओक और में तु बढ़ेन, अपर मैं तु दूसरा बच्चा चर्ण कर歌 कर मारे है अब मेरे को फंबल भे आ whites Quran के से कर लो मेरे की तु ये इसका सोच है में ने में कुछ यह एसा कि यह सू हो जाए जो तो तो मैं देखकर आई हो गोला थोड़ थोड़ा सोने वाला है और फिर उसको मैं इधर ले आऊंगी यार बढ़ा परिशान हो गया और बहुत सीरियसली इसके बारे में सोचना पड़ेगा कि अब गोला स्कूल जाएगा दो-तिन महीनों में उ करना भाई खराब हो जाएगा हर्श समझेगा है तू रही है मास अंसकार देती है बच्चे को इसके आगे एक शब्द में मतलिएगा और बाप जो बारा-बारा एक-एक वेता कर देखता रहता है वीडियो पॉड़कास्ट यह वो वेब सीरीज मैं सोचाती हूं दोस्तों यह हां पर बैठा रहता है और पता नहीं क्या देखता रहता है इसका बहुत बड़ा हाथ है खराब करने में मेरा त decision मेरा मेरा भी मैं मान मैद मान लिया मैन ने मेरा भी है बट मैं ही सुधारों की चाहिए जो मर्ड़ी करें अब देखना सुबह कैसे साथे-साथ बज़े- मैं करली बालों पर उंगलियां डालके उठाती मैं चलिए व्लोग को एंड करते हैं मिर में अब वो आ गया है जूश सुबह देखना आप बाई चैनल जीस ने सब्सक्राइब नी किया वो कर ली जी कल फिर मिलते हैं यह बोलता है अभी ने उठा देना बच्चे को जाकर चलो